मुझ पर अपना स्नेज ताने के लिए लोग बड़ी संख्या में घरों से निकल रहे हैं इस चोकिदार के लिए आप सभी का यही विश्वास यही प्यार मेरी पूजी है भाई और बहनो मैं पिछली बार विदान सभाच चुनाव के दवरान बीजेपी के लिए आशिदवाल लेने के लिए आपके बीच आया था और इसी मैदान में आया था और इस बार मैं खोद अपने लिए आशिदवाद मानने के लिए देश भर में निकला हूँ 21 सदी के इस पड़ाओं में आज आपका वोट बहुत एहम है हमारे जो युवा साथी है जो पहली बार वोट डाल रहे हैं उनका वोट उनकी आकांच्छाओं की उडान तै करने वाला है हमारे किसानों को ये वोट तै करेगा कि साल 2022 तक दो गुनी होगी उनकी इनकम या नहीं होगी हमारे मद्दंबर का ये वोट तै करेगा कि उनकी पसीने की कमाई पर टैक्स की राहत होगी या उन पर तीन गुना चार गुना ज़्यादा टैक्स लगेगा देश के सामान ने मान भी उसका वोट ये तै करेगा कि महिंगाई पर लगाम लगी रहेगी या फिर दोहजार चौदा से पहले की तरह वो कंट्रोल से बाहर हो जाएगी आपका वोट ये तै करेगा भारत माता की जय करने वालों को सम्मान मिलेगा या फिर टुकडे टुकडे गैंग आपके बीचा कर भारत की बरबादी के नारे लगाएंगे आपका वोट ये करेगा कि रास्टबाद रहेगा या फिर बहुशवाद ब्रश्टाचार और आतंक बाद साथियों आज बिश्व धरोहर दिवस है कुडल संगा मा सहीत अनोज धरोहर इस खेत्र में है पूरे करनाटका में है हमारी परंपरा हमारी संस्कृति हमारी पहचान को सुरक्षित रखना जरूरी है आपके आशिरवाद से मैं ये काम करने का बहुत इमानदारी से प्रयास कर रहा हूँ लेकिन दुर्भा कैसे कॉंग्रेस और उसके महा मिलावटी साथ हमारी परंपराओं को हमारी संस्कृति को बदनाम करने का एक भी मौका नहीं छोड़ते यहाँ जो कांग्रेस के अध्यक्ष है जो नामदार के राग दरबारी है उनका बयान आपने सुना है उनका बयान सुना है प्रधानी नरेंद्रमोधी अवरा भाष्न वन्ना तावीगा केल ताई दिरा यंदी नंते चिकोडियल्ली केंद्रसर्कारद योजनेगलू मत्तो राज्यसर्कारद वैपल्येगलना हेलोदिके आरम्हमाडिदारे राज्यसरकारद जते जते के कांग्रेस ना अध्यक्षर भग्यकोडा मात्नाडत आई दिरो कांग्रेस ना अध्यक्षा नामदारी नावलरू कोडा कामदारी और वो चार बाते हैं पहला राष्टरबाद को जीब भरकरके गालिया देना दूसरा बहुंशबाद को पक्ता समर्थन करना तीसरा ब्रस्टाचारी सिष्टाचार यही उन्हीं की परंपरा और चौथा सुबे साम एक ही काम मोदी को गाली दो मोदी को गाली दो मोदी को गाली इसमें इन लोगों में जराबी भी बने ही है इसमें बराबर है बागी हर चीज में जगड़ा करते हैं बाई और बहनों चिकोड़ी के बेड़गाओं के करना तो के नेक सफूत या तो नक्सलबादियों से मोर्चा ले रहे हैं या फिर जम्मु कश्मीर में आतंग को खतम करने में जुटे हैं देश की रक्षा के लिए जाने वालों में गरीब का बच्चा भी होता है मद्द्वर का बच्चा भी होता है लेकिन यहां के मुख्यमंत्री उनका भी अप्मान करते हैं जो बाशा उन्होंने प्रवब की है क्या कोई स्वाभी मानी देश का नागरी यही मुख्यमंत्री की बाशा को स्विकार करेगा उन्होंने क्या कहा था याद है याद है उन्होंने सेना में जो जवान जाते हैं उनके लिए ऐसी बद्दी बात बोली ऐसी बद्दी बात बोली माखा शरम से जुग जाता है देर लगती की भावना को भूख से जोडते हुए है कहते हैं कि सेना में वो लोग ही जाते हैं जिने अपना भूखा पेड भरना होता है भाईयो भेनों देश के लिए सीने पर गोलियां खाने के लिए वो जाता है कि पेड भरने के लिए जाता है ये सेना का अप्मान है कि नहीं है ये जवानों का अप्मान है कि नहीं है क्या ऐसा अप्मान बरदास करेंगे आप लोग ऐसा अप्मान सान करेंगे अरे इस एक बात पर इस पूरे परिवार को सारवजनिक जीवन से हमेशा हमेशा हताना चाहिए भाई और बेहनो कॉंग्रेस तो इससे भी एक कदम आगी जल गई कॉंग्रेस ने बादा किया है कि अगर गलती से भी मैं बताता हूँ उन्होंने ऐसा बता किया है अगर गलती से भी मजबूर सरकार दिल्ली में आ गई तो उन्होंने लिखित में किया कहा है कि वो आपसा का कानून हटा देंगे यानि हमारे जवान आतंकियों और नकसलियों से लड़ रहे हैं उनको जो विशेष अधिकान मिलता है विशेष सुरक्षा कवच मिलता है इसको कॉंग्रेस छिनना कहती है कॉंग्रेस चाहती है कि आतंकवादों के समर्थक पत्थरबाच सैनिकों पर जूठे केस कर सकें और हमारे सपूत अदालों कहीं चक्कर कारते रहें इतना ही नहीं कॉंग्रेस एक तरफ सैनिकों का सुरक्षा कबज हटाना चाहती है कॉंग्रेस ने देज़ द्रो करने वालों को खुली छुट भी देना चाहती है कॉंग्रेस ने देज़ द्रो के कानून को खत्म करने का दिया कि उसके इरादे क्या है क्या इस खत्रनाक खेल को आपका समर्थन मिलेगा आप समर्थन द्रो को जो कॉंग्रेट देर तेश्यों के साथ पड़ी है उसको सबक सिखाएंगे पक्का सिखाएंगे बेहनों ये महा मिलावटी लोग न जवान के हैं न किसान के हैं मैं जानता चाहता हूँ यहां की महा मिलावटी सरकार कभी जवाब नहीं देगी लेकिन यहां के किसानों को पता है क्या हुआ कि माफी का क्या हुआ उन किसानों का जिनके खिलाब गिरफतरी का वारन निकलवा गया था ये लोग एक तो मादा पुरा नहीं करते और जब यहां के किसान वादे की याद दिलाते हैं तो उनको गुन्डा बुलाते हैं उनका पंग करते हैं एक कैसे सांसकार है भाई और बेनों किसानों के स्थितिक और सुधारने के लिए हमारी सरकार बने पी-म किसानी उजना की शुरुआत की है देश के तीन करोर से ज़्यादा किसानों को इसका लाब मिलना शुरू हो चुका है उनके बैंक खाते में सीधे पैसे जा रहे है लेकिन करना टका के किसानों को इसका लाब नहीं मिल पा रहा है क्योंकि यहादी सरकार ने बहुत कम किसानों के लिस्टर में बेजी है इन लोगों को डर है कि किसान के खातेमें पैसे पूंच गया तो ही लेकी सरकार को लोग सवाल पूछेंगे लेकिन आप आस्वस्त रहेए यह ज़ादा देर तक आपका हक रोक नहीं पाएंगे है मैंने थान के रखा है जु मैंने वादा किया है जो बजेट में पैसे रखे है वो आपके खाते में जमा करके रहूँगा वो लिस्ट नहीं देंगे तो लिस्ट निकलवा के रहूँगा 23 मई को 23 मई को चुनाव का नतीजा आएगा याद है ना 23 मई को चुनाव का नतीजा आएगा याद रहे ना 23 मई को फिर एक बार फिर एक बार और तैश मही को फिर एक बार मोधी सरकार बनेगी तब पाई पाई किसानों के ऐकाउन में जमा होगी इतना ही नहीं हमने सनकल्प पर पर में गोशित किया है कि अब किसान सम्मान योजना का लाफ किसान को मिले कितनी भी जमीन हो ये संकल्प हमने लिया है पांच एकर भूमी का जो हमने नियम बना था नई सरकार बनने के बाद उस नियम को भी हटा दिया जाएगा इसके थाथ ही हम छोटे किसानों और खेतों में काम करने वाले स्रमीकों को साट वर्स की आयू के बाद पेंशन भी देने वाले इसी तरह पशुपालों को के लिए भी हमने अनेक कदम उठाए है पशुपालों को को छोटी जरुरतों के लिए पैसे उपलब्द हो इसके लिए किसान करी रिकार की स्विधा दी गई है साथियों किसानों की आपक रहने के लिए हम व्यापक रहन दिती के साथ काम कर रहे हैं आपके इस चोकेदार की सरकार ने 22 फसलों का लागत करी गुना समर्तन मुल्या तै किया है अब भाज़पाने संक लिया है कि आने वाले पांच वर्सों में क्रिसी छेतर की विकास के लिए 25 लात करोड रुपिय लगाए जाएंगे हम अनाज के बंदारन के लिए नेस्नल हाइवे के करीब ही है नेस्नल वेर हाउसिंग ग्रीड भी बनाएंगे गाउं में किसानों को अनाज के बंदारन के सुविदा मिले इसके लिए ग्राम बंदारन योजना बनाई जाएगी गन्ना किसानों को भी मुस्किलों को सामना ना करने पिड़े इसके लिए भी अनेके प्दम उठाए जा रहे है गन्ने से इथे नौल बनाना हो या फिर चीनी का समर्थन मुल्ले तै करना अनेक फ़रे सरकार ने लिये है भाई और बहनों ये पाँच नदियों से गिरा इलाका है लेकिन कॉंग्रेस और उसकी यहां के गरों को खेतों तक पानी नहीं पहुचा पाए हमारी सरकार पहले ही अनेक प्रोजेक्ट पर काम करी है अब इसको और विस्तार दिया जाएगा पांच बरसों मैं जिस तरह हमने बिजली के लिए काम किया अब हम पानी देने के लिए काम करेंगे और इसके लिए बारत सरकार में अलग से एक नया मंत्रा लए बनेगा उसका नया बजेट होगा उसका अलग मंत्री होगा और वो होगा जजशक्ती मंत्रा लए सोलार पंप देने का काम तो हम सुरूप भी कर चुके हैं तो हमें छोटे-छोटे सोलार ग्रीट लगा कर मुप्त में किसान भी सिंचाई भी कर पाएंगे और बाकी बची बिजली को किसान भेज भी सकेंगे सात्यों भी कास की पंच धारा यानि बच्चों की पढ़ाई युवा को कमाई बुजुर्गों को दवाई किसानों की पिचाई और जनजन की सुनवाई इस पर हम काम कर रहे हैं चाई सस्ती दवाईया हो फिर आईश्मान भारत योजना करनाटका के गरीब और मद्दमबर के परिवार को बहुत आर्थिक लाब हो आए इसी तरह युवा साथियों को मुद्दुर्गों के तहत स्वरोजगार के लिए बिना गैरंटी के रून दिये जा रहे हैं इसे गाउं गाउं में स्वरोजगार के अवसर बन रहे हैं हमाने वाले पांच वर्षों में इस योजना को और ससक्त करेंगे साथियों एक तरफ विकास का हमारा इवीजन वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस के पास सिरफ खोखली गोठनाए हैं कॉंग्रेस और महा मिलावटी लोगों के साथन में इन तरह के ही विकास होते हैं कुछ परिवारों का विकास बिचोलियों और दलालों का विकास महिंगाई का विकास याद करिये 2014 से पहले मंगाई की स्थिति क्या थी गरीब और सामाने मुश्किल हो गया था कॉंग्रेस आई महिंगाई लाई ये कॉंग्रेस का आदर्श वाक्य है साथियों चौकेदार की सरकार ने महिंगाई के उस रफ्तार पर लगाम लगाई है दस प्रतिशत की दर से बढ़ने वाली महिंगाई आज दो तिल प्रतिशत तक हमने पहुँचाई है आप सभी चौकेदारों को चौकरना रहने की जरूत है क्योंकि कॉंग्रेस ने महिंगाई बढ़ाने का प्लान तो सामने रखी दिखाया है गरीबों की सबसेड़ी खतम करने की भी योजना बनाई है वोट के लिए कॉंग्रेस और उसकी महा मिलावट की हर साजिस को हमें नाकाम कर रहा है आपका एक एक वोट कमल के निशान पर देना है और भाईयों बैनों जब आप कमल के निशान पर वोट दबाएंगे ना जब आप कमल को वोट देंगे जब कमल को वोट देंगे तो वो सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएगा भाईयों बहनों आप मुझे बताईए आज साल जिस मजबूती के साथ मैंने काम किया आप उसे खूश है आपको संतोश है पाकिस्तान में गुश करके मारा आपको खूशी है आपको संतोश है हमारे जवानों के खूण का बड़ला लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए आपको सेना पर वरोसा है आपकी सेना के पराक्रम पर वरोसा है सेना की बात पर वरोसा है ये कॉंग्रेस वाले हमारे सबूतों पर भरोसा नहीं कर सकते हैं और कॉंग्रेस के सबूत, पाकिस्तान के सबूतों पर भरोसा करते हैं भाईयों बेनो देश तभी चलता है जब मजबूत सरकार होती है देश तभी चलता है देश तभी मजबूत बनता है जब सरकार भी मजबूत हो आप मुझे बताइए सरकार मजबूत होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए सरकार मजबूत होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए देश मजबूत बनाना है कि नहीं बनाना है मजबूत देखनाने के लिए मजबूत सरकार बनाएंगे क्या और मजबूत सरकार बनाने के लिए ये चोकेदार भी तो मजबूत चाहिए के नहीं चाहिए चोकेदार भी मजबूत चाहिए के नहीं चाहिए लेकिन भाई यो बेहना अकेला मैं चौकिदार नहीं हूँ सोरा हिंदुस्तान चौकिदार है 130 करोर चौकिदार है आप मेरे साथ संकल्ब लेंगे मैं कहूंगा मैं भी मैं भी हाथ उपर करके पूरी ताकत से बोलना है और पीछे जो है उन्होंने भी बोलना है बोलेंगे नना जोत यल्ली हेडी आप बोलेंगे नानू चौकिदार नना जोत यल्ली हेडी नगरा नगरा यल्ला वो मकड मकड यल्ला रो हरी यरू कुडा ताही अक्का संगे मने मने यल्ली अलू उलुवा भुमी यल्लो पार्क नल्लो देश्दा अलगडे देश्दा गडी यल्लियो डाक्टर इंजीनियर कुडा सिक्षक प्रफेसर कुडा राइटर जन्रालिस कुडा काले गार्नु कुडा रेता कार्मेका कुडा ग्यापारी कुडा किल्रु कुडा विद्यार्थी कुडा सारा देश सारा देश मैं भी आप भी मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद